हालो दोस्तों आप सबी का सब्स्रागत है आज की वीडियो में आज की वीडियो में बात करेंगे मैथ्स पेडागोजी के रेलेड़ेड आपके अग्जाम में किस परकार के सिक्षन वीडियों से कोशन पूछे जाते हिं किस परकार से पेड़ागोजी के question पूछे जाते हैं, उसका कुछ मैंने आपको topic यहाँ पर wise देरे देरे आपको सारी चीज़े करवा दूँगा, okay तो इस वीडियो में आपको मैं maths पेड़ागोजी के बारे में आज पहले चेप्टर के बारे में बात करेंगे तो इस वीडियो का आप एंट तक देखते हैं अब को सारी इंफोर्मिशन मिल जाएगी तो मशकार दोस्तों मेरा नाम है दीपक आप देख रहे हैं डीके गुपता ओंलाइन वीडियो पो गौर्मेंट अग्जाम चलिए शू करते हैं तो देखो Maths Pedagogy को यानि कि Maths को गनित को अलग-अलग रूपों ने अलग-अलग तरीकों से परिभाशित करा है जैसे कि इसमें NCRT का कहना है क्योंकि हम NCRT बेस पर सारी चीज़े पढ़ेंगे इसलिए मैं आपको यहाँ पर जो NCRT ने बोला है NCF 2005 के अनुसार उसी के अनु जो बालक की गनित्ती करण का विकास करें या गनित्ती करण करें यानि कहने का तात्परिय जो बच्ची का सारी की सारी चीज़े गनित्त से रिलेटेड है जैसे कई बच्चे इसको सीखनी पाते कई बच्चे इसको कठिन मानते हैं तो ऐसा आपको कई विचार उसमें प्रक कर दिया गया है इसी के related कुछ आपके जो गनित्य के related आपकी जो questions पूछे जाते हैं जैसे कि आपके portfolio हो गया rubrics हो गया विदियां होगी उससे related कैसे questions पूछे जाते हैं तो देखिए एक गनित्य portfolio का विशेवस्तु है कैसा है आपका content mathematics portfolio portfolio के बारे में पहले मैं आपको बता दू होता क्या है तो portfolio आपका एक पूरा का पूरा जीवन भर का या पूरे का साल का एक विस्तर्थ एक छोटी सी आप ऐसा लगा सकते हो कि document है आपका उसमें आप किस तरह का क्या सहीवजन हो करते हो किस तरीका का आपका फिजेरिक collectivities है किस तरीके का आपका पूरे साल भर का आपका कह सकते हो कि सहीव कैसा रहा उस परकार के पूरी के पूरा एक ध्यान रखा जाता है आप क्लास में कैसे हो वह भी देखा जाता है आपके विचार कैसे आपका नितिक विकास कैसा आप खेल में कैसे हो आप पढ़ाई में कैसे हो तो वह सारी क्या है विवित परकार की वस्तुएं इसमें शमलित किये जाते हैं जिन पर एक विध्यारती य गए, second से fourth, third में गए, तो इस परकार का जो एक साल का आपका कार्य अवधी होता है, उसका, उसके आपकी पूरे साल बर की क्या होती है, portfolio उसके अंदर रहती है, इसी से related कुछ सुझाओ, एवं बुंदियों हो सकती है, कि किस-किस परकार से आप portfolio रख सकती हो, जैसे कि मुक्त उत्तर वाले पर्षन, यानिकि English में आप open-ended questions या answers कहते हो, for example, मैं आपसे दो questions करता हूँ, एक question आपसे ये पूछूँ, कि मैं अगर दिल्ली के अंदर एक दिन के लिए आपका पानी बंद हो जाए, या पेट्रोल बंद हो जाए, तो क्या होगा, तो यहाँ पर हर बच्च पर्षन हो गया, तो आपको जो भी question, यानिकि जो भी portfolio के अंदर recorded होते हैं, वो कैसे होने चाहिए, आपकी मुक्त उत्तर वाले पर्षन होने चाहिए, एक सामुविक project की report, यानिकि इसके अंदर आप सामुविक project के जो reports होते हैं, यानिकि आपके class में कुछ assignments दे बच्चों को मिलकर, उस बच्चे में कितने, कौन से बच्चे ने कितनी साहिता की वो चीज आप इसके अंदर note down कर सकते हो, विध्यार्ति द्वारा प्रसुत किये गए, पूछे गए पर्षन, यानिकि विध्यार्ति जो class में आप से पर्षन पूसता chapter complete कराने के बाद, उसकी mentally ability check करने आप अपने उसको note down कर सकते हो, उसमें, एक छोटा project, सामिक project के साथ साथ जो single project जिया जाता है, या छोटा project जिया जाता है, उसके अनुसार बच्चे ने कैसा अपनी performance किया, वो आप note down कर सकते हो, उसके अंदर, समाचार पत्रों पत्रिकाओं के लिख, आप बोलते हो, बच्चे नहीं करके लाते, तो उसके अनुसार आप अपके दस्तावेज के अंदर या आपने portfolio के अंदर उसको record कर सकते हो, यह कुछ चीजे ऐसी थी, जो कि आप portfolio में आप समलित कर सकते हो, include कर सकते हो, portfolio से आपका होता क्या है, तो portfolio से बच्चे का निरंतन विकास की प्रग करती चलता, मतलब कल कम था, तो आज जादा है या कम है, उसके बीच में relation देखने के लिए, उसका अंतर करने के लिए, यह portfolio काम हाता है, आपका, ओके, तो ध्यान रखेगा आप इस question को, next आपका rubrics, देखो, rubrics क्या होता है, तो rubrics आपका बहुत important question है, for example, आपका एक teacher है mathematics का आपने paper दिया और आपका question वो check कर रहा है, आपका हमाँ पर answer आगया गलत, तो पूरा का, पूरा question आपका, जो teacher होगा, वो question काट कर 0 number नहीं देता, क्यों, क्योंकि आपने उसके अंदर therefore, let, formula, question करने की विधी, और उसका answer, यह सारी चीज़ें मिला कर आपके number दिये जाते है तो उसी को क्या का जाता है, rubrics, यानि कि step-wise step सारी चीज़ों को check करके आपके जो उत्तर को answer दिया जाता है, number दिये जाते हैं, उसी को आपके जाच करने के तरीकों के क्या का जाता है, rubrics का जाता है, यह नहीं, यह पूरा आपने answer last में check कर लिया, answer गलत है, तो पूरा question गलत होते हैं ना कि पूरे एक answer को देखकर इмain bought का लिया जाता है या दे दिया जाता है तो उसी क्छिए क्या जाता है Rubrics का जाता है तो एक रूडरिक्स Likit मारधर्शन प्रदान करता है जिससे सिस्च विध्यारतियों के कार्यों का मुल्यानकन किया जाता है जैसे कि मैंने अभी आपको अग्जामपल बताया कि आप जब पेपर दिया तो उसने आपने उसके नदर दियर 4 का साइन लगाया फॉर्मुला लिखा, स्टेप्स कैसे लिखे अंसर सही आया की नहीं है ये सारी चीजों का आपका क्या करता है शिक्षक विध्यारतियों कार्य का मुल्यानकन करता है शब्द रूब्रिक को इस परकार परिभाशित किया जाता है मुल्यानकन के लिए मार्क निर्धर्शन का एक समुच्च्च जो मूल निर्धारित किये जाने वाले अभी लक्षन और आयामो को 120 प्रदर्शन का सोटी तक एक rating scale के साथ व्यक्त करता है यानि कि rating scale क्या होती है उसमें कम से कम 3 बिंदू से लेकर 7 बिंदू तक विस्तारित किया जाता है कि बच्चा किस परकार का किस चीज में आपका प्रस्तावित है जैसे कि मैंने अभी आपको बताएक कोशन के 5 नंबर है तो 5 नंबर आपके कैसे कैसे distribute होंगे एक नंबर formula का एक नंबर आपके therefore के एक नंबर आपने जो steps लगा है उसके आपके जो बीच में solution करा उसका और एक नंबर आपका answer prove करने का वो तो rating scale उसी को कहा जाता है step wise step यानि कि जिसके कम से कम 3 बिंदू तक आपको विस्तारित कहा जा सकता है और ज्यादा से ज्यादा साथ बिंदू तक rating scale में ओके तो धियान रखेगा इस चीज की इन सारे आयामों को check करने का 125 प्रदान करने का या आपका क्या कह सकते हो मुल्यांगन करने को ही rubrics कहा जाता है तीन बिंदू में समझने कोशिश करते हैं जैसे कि मैंने अभी आपको example बताया था कि आपका formula का therefore का solution का क्या करा जा रहा है नंबर दिये जा रहे तो क्या है आपका एक निश्चित scale पर आपको नंबर दिये जाते है next है scale के परतेग बिंदू के लिए परदर्शन की व्याख्यान करने के लिए पहले अभी लक्षणों की एक सूची एक सूची कैसे कि आपको कहां पर कितने नंबर देने हैं कहां से कितने नंबर लेने हैं कहां पर कितने नंबर काटने हैं तो इस परकार की क्या होते है, व्याखन करने से पहले अभी लक्षन की एक सूची होती है, उनके परतेख बिंदों का प्रदशन करने का, ओके, नेक्स्ट है, विध्यारतियों के लिए एक से इसपस्ट प्रदशन लक्षे, यानि कि जो विध्यारतियों का होगा, आखरी में कितना number दिया जाएगा कितना नहीं उसका पूरा एक विसेश रूप से इस पस्ट परदर्शन होना चाहिए तो उसी को कहा जाता है rubrics अब चलते हैं अपने विधी के उपर जो कि सबसे main important आती है आपके समस्य समाधान विधी जिसे English में आप problem solving method कहते हो तो यहां से आपके काफी important question आता है क्योंकि यह जो विधी होती है main important आपके किसलिए होती है mathematics के लिए होती है आपकी तो इसके जनक यानि कि आपके इसके जो पूछा जाएं यह किसके द्वारा बनाई गई थी तो आप में इसमें काफी विक्तियों के यह काफी psychologist के नाम आते हैं जैसे कि सुकराथ यह Saint Thomas अलग-अलग लोगों के अलग-अलग psychologist के नाम आते हैं अधिकतर जो पूछा जाता हो सुकराथ आपका option में मिलता ही है तो यह किसके द्वारा जनक किसके द्वारा बनाई गई थी सुकराथ के द्वारा बनाई गई थी आखिर है क्या यह तो जब किसी उद्देशे की प्राप्ति में बाधा उत्पन होती है तो आप विग्यानिक तरीके से उसका समाधान किया जाता है For example, किसी चीज को आप समझ रहे हो, कर रहे हो, तो उसके अंदर बीच में आपको समस्य आगी, तो उसको सोच समझ के विचार करके, चिंतन करके, मनन करके, उसमें ध्यान लगा कर उस चीज को क्या करते हो, आप समाधान निकालते हो, तो उसी को क्या कहा जाता है, समस्य समाधा विधी के नीचे चरण दिये गए उनको विस्तारित रूप में या सीरियल वाइज लगाने के लिए दे जाता तो सीरियल आपका इसी परकार का है जो की स्टेप्स होते हैं वो आपके पांच परकार के होते हैं कौन-कौन से पहला होता आपका समस्याओं को स्विकारना या पह पहले आपको यह तो पता नचीए कि समस्या है क्या नेक्स्ट फिर समस्याओं का विशलेशन या समस्याओं का प्रस्तूति करण भी कह सकते हैं आप इसको ओके एनिलाइसिस दा प्रॉब्लम मतलब वो प्रॉब्लम आख्यूरी है किस कारण आ रही है उस चीज का पता करना नेक्स्ट आपका आपक्षित गनित्य संबंदों की खोज यानि कि to search the expected mathematical relation आगे relation और लिख लिजेगा ओके इसको क्या कहा जाता है हिंदी में एक और चीज इसको कह देते हैं कभी कभी कि उल्प उपकपनाओं का निर्मान तो इसका कहने का ताथ पर यह आप जो चीज समस् जात करना मतलब to find the solution या आगड़े एक रित करना या सत्यपन करना भी कई बार हिंदी में लिख दिया जाता है तो कहां पर क्या हो गया सारी चीजे पता लगी फिर उसके बाद हम हल करेंगे कि आखिर ये इसको solve कैसे किया जाता है और last में उस चीज का हम क्या करेंगे उत्त solving यानि की समस्या समाधान के चरण होते हैं बहुत important question है काफी बार पूछा जा चुका है इसके साथ साथ में इसके कुछ गुण भी है और कुछ दोश भी है क्या क्या है गुण तो देखो गुण में होता है ये आपकी एक व्यग्यानिक विदी है क्यों क्यों कोई भी चीज समस्या को समधान करने के लिए आपका क्या है व्यग्यानिक होता है क्यों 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 कि व्यग्यानिक जो होते हैं वो किसी भी समस्या का ये नहीं कहते कि हल नहीं है वो किसी किसी तरीकित से हर सी समस्य का क्या निकाल लेते हैं समधान निकाल लेते हैं इसलिए इस immainable कि इसको क्या कहा जाता है विच्यानक विदी यह इसमें चात्र सोचने के लिए प्रिरित होता है, देखो किसी चीज के अंदर आप समास से हम में फस जाते हो, तो उसको सोचोगे तब ही तो उस चीज के बाहर निकल पाओगे, तो इस क्या होगा, चात्र इसमें सोचने के लिए प्रिरित होता है, यह करके सीखो के सिध्धान पर आधारित होता है जब तक आप कसी समस्या को करके नि देखोगे सीखोगे नीं वो कैसे उस पर क्योंकि छोटी कक्षा में जब बच्चे किसी समस्या में फस जाते हैं, तो बच्चे वहीं पर ही छोड़ चाड़के निकल लेते हैं, वो ज्यादा सोचना मनन नहीं करते हैं, तो ये छोटी कक्षाओं के लिए उपयोगी नहीं होती है, और ये विधी कैसी आपकी महंगी वि सही समस्या पहचान नहीं पाते हैं, तो इसका ये भी दोश हो जाता है, आपका, तो ध्यान रखे कि गुण के साथ साथ कुछ तोश भी हैं, नेक्स्ट आपका कि सहकारिकता अधिगम विधी है, कोपरेटिव लर्निंग एप्रोच काई बार इसका आपका फुल फॉर्म ही पुछ ले जाती है, CLA लिग दिया जाता है और आपको फुल फॉर्म पूछी जाती है, तो कोपरेटिव लर्निंग एप्रोच भी कहा जाता है, इसको हिंदी में जोफी सहकारिकता अधिगर विधी कहा जाता है, इसके अंदर होता क्या हैं, मैन प्रॉबलम भी इस विधी लिए बच्चु के अंदर ईसना समाज़ करनी का विकास क्या जाता है तो सहकारुप्ता अधिगम विधी ऐसे वातवण में अधिगम को बढ़ावा देती है जहां विध्यारति छोटे-छोटे सम्मूँ में अपने विचारों का अरदान परदान करते हैं विया उस्तिक कारे कंड़ ktery करते हैं क्या करते हैं तो इसमें करना करते हैं या फिर आपका जिकसोग जो आपने देखा होगा जिक्सो में क्या करता हो मिल जूलकरी कार्य को करना सीखता है तो जिक्सो का भी इस्तमाल करते हैं या फिर आप कह सकते हो लर्निंग टुगेडर यानि की एक साथ सीखते हैं कोई छोटा कार्य दिया जाता है उसको एक साथ मिलकर कार्य को पूरा करने के लिए इनको विधी कही करी जाती है तो इसी के आपको क्या का जाता है सहकारिकता अधिगम विधी कहा जाता है आपका ओके तो यह था आज आपक दोस्तों आज की वीडियो में अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो नीचे जाकर वीडियो को लाइक करना ना भूलिएगा अगर आपके मन में वीडियो के रिकाडिंग कोई भी डाउट हो कोई भी क्वेरियो तो नीचे कमेंड बोक्स में कमेंड किजीगा मैं आपका रिप् जै भारत